आपने अगर LIC की पॉलिसी परचेज कर ली है या फिर करने का मन बना रहे हैं तो आपके लिए गुड न्यूज़ है सर। और गुड न्यूज़ ये है कि LIC को दिसंबर तिमाही में बम्पर प्रॉफिट हुआ है। शुद्ध लाभ 49% बढ़ गया है सर। जी हाँ, विगत वर्ष जहां 2022 में ओएनडी में 1,11,788 करोड़ का इनकम था, वहीं इस वर्ष यानी 2023 में समाप्त हुए अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर महीने में LIC का शुद्ध मुनाफा बढ़ के 1,17,017 करोड़ रुपए हो गया है सर। अब दिलचस्प ये जानना है कि इससे पॉलिसी होल्डर को क्या फ़ायदा होगा, कितना फ़ायदा होगा। शेयर होल्डर्स के साथ साथ LIC के पॉलिसी होल्डर्स को भी इसका ज़बरदस्त फ़ायदा होता है जब LIC ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा करती है। लेकिन किस पॉलिसी होल्डर को इसका फ़ायदा होता है सर? जो पॉलिसी होल्डर जिन्होंने पार्टिसिपेटिंग पॉलिसी ले रखी है या फिर एट पार पॉलिसी उसे भी कहते हैं, उनको इसका ज़बरदस्त फ़ायदा होता है जब LIC ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट बुक करती है। ऐसे में अब आप जाने, जानना चाहेंगे कि पार्टिसिपेटिंग और नॉन पार्टिसिपेटिंग पॉलिसी क्या होता है। चलिए आपको सरल शब्दों में बताते हैं कि पार्टिसिपेटिंग इंश्योरेंस पॉलिसी क्या होता है। एक lifeinsurance प्लान में जिसे आप इंश्योरेंस कंपनी के प्रॉफिट में हिस्सा ले सकते हैं जिस प्लान के अंतर्गत, उस प्लान को पार्टिसिपेटिंग प्लान कहते हैं। यानी कि जिस तरह सपोज करिए अभी हमने आपको न्यूज़ दिखाया कि इसका प्रॉफिट बढ़ गया है, तो इसका असर सीधा-सीधा कहाँ जाएगा सर? पार्टिसिपेटिंग पॉलिसी के बोनस रेट पे। आइए दिखाते हैं। पार्टिसिपेटिंग इंश्योरेंस प्लान में इंश्योरर आपको lifeinsurance पॉलिसी के टाइप, प्रकार, टाइप के आधार पे आपको डेथ या फिर मैच्योरिटी जो भी हो गया है, कंटिजेंसी जैसी भी आई है, बेनिफिट की गारंटी देते ही हैं। इसके अतिरिक्त ये इंश्योरेंस कंपनी आपको इंश्योरेंस कंपनी के परफॉर्मेंस के आधार पे आपको एक फाइनल एडिशनल बोनस भी देते हैं सर। यही पार्टिसिपेटिंग पॉलिसी में चूंकि इस तरह से जो कंपनियां ज़्यादा बम्पर से बम्पर प्रॉफिट करेंगी तो आपको पॉलिसी का मैच्योरिटी रकम उतना ज़्यादा बम्पर मिलेगा सर। कैसे, आइए आपको दिखाता हूँ LIC का 2 साल का फाइनेंशियल बोनस का इम्पैक्ट कैसे पड़ता है उनके प्लान के ऊपर। फॉर एग्जाम्पल LIC ने रिविजनरी बोनस रेट डिक्लेयर किया, सपोज करिए 31 मार्च 2021 को, जिसमें आप जहाँ पे टिक लग रहा है वो पॉइंट देखिए, गौर से देखिए सर। यहाँ पे इंडोमेंट टाइप प्लान जितने भी हैं टेबल से इंडिकेट करती है LIC उसे, जिनका टर्म 20 साल से ज़्यादा है तो 31 मार्च 2021 को आप देखो सर, 1 लाख से कम सम एश्योर्ड वाले प्लान पे 43 रुपीज़ पर थाउजेंड का रेट है, जबकि जिनका की सम एश्योर्ड 1 लाख से ज़्यादा है उसका 44 रुपीज़ पर थाउजेंड है।
मोटा मोटी ये समझ लीजिए कि जिस प्लान में टर्म 20 से साल से ज़्यादा है मगर एक लाख से कम सम एश्योर्ड है तो 43 रुपीज़ पर थाउजेंड के रेट से बोनस ऐड होगा। वहीं जिसका कि 20 साल से ऊपर का टर्म तो है मगर एक लाख से ऊपर का सम एश्योर्ड है तो चौवालीस रुपये प्रति हज़ार के रेट से उन्हें बोनस मिलेगा 31 मार्च 2021 को डिक्लेयर होने वाले वित्तीय वर्ष में। अब दूसरे चार्ट में आपको दिखाता हूँ, यहाँ भी सर टिक लगा हुआ है, टिक लगा हुआ जो जगह है उसे ध्यान से देखिए। आप यहाँ पे एक और चीज़ महत्वपूर्ण सेम देखेंगे, अब क्या है ये देखें सर, आप आपके स्क्रीन पे जारी किया है कंपनी ने यही रिविजनरी बोनस जारी किया 2022-23 में। अब वही सर अठारह सौ आठ सौ सत्रह नंबर टेबल जो कि इंडोमेंट प्लान है, यहाँ देखो सर 20 साल से ऊपर का टर्म और एक लाख से कम का सम एश्योर्ड, यहाँ कितना है सैंतालीस रुपये पर थाउजेंड दो हज़ार बाईस तेईस में, और जिनका एक लाख से ज़्यादा का सम एश्योर्ड है उनका फोर्टी एट रुपीज़ पर थाउजेंड। अर्थात 2021 में जहाँ तैंतालीस रुपये पर थाउजेंड का बोनस डिक्लेयर हुआ था, यहाँ सैंतालीस, फोर्टी सेवन से फोर्टी एट रुपीज़ पर थाउजेंड का बोनस डिक्लेयर हुआ है। तो ये इस तरह से चा एक हज़ार पे चार रुपये ज़्यादा मिलेगा 2021 की अपेक्षा 2022 में। अब सपोज करिए किसी व्यक्ति ने 2019 में 10 लाख सम एश्योर्ड का पॉलिसी परचेज किया तो 2021 में 10 लाख के ऊपर चौवालीस रुपये प्रति हज़ार के हिसाब से चौवालीस हज़ार, फोर्टी फोर थाउजेंड का बोनस जुड़ेगा और यही बोनस 2022-23 में कितना जुड़ेगा अड़तालीस हज़ार, यानी चार हज़ार ज़्यादा बोनस। इस तरह से अगर year on year LIC profit ज़्यादा से ज़्यादा करेगी, ये बोनस चौवालीस हज़ार, अड़तालीस हज़ार, बावन हज़ार, साठ हज़ार सब एक्यूमुलेटेड जुड़ते जाएंगे और यही फाइनल एडिशनल बोनस के रूप में जुड़ के मिलता है।